ठीक है दोस्तों, TAMPA PRO की अब सेकंड वीडियो पे हम लोग आते हैं जो कि है MEN'S OPEN की PREJUDGING और फाइनल्स पहले वाले तीनों कैटेगरीज के। यहाँ पर दोस्तों 212 से अगर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर कैरिथ जीत चुके हैं, ये इनका नाम आपको दिख रहा होगा 212 के अंदर, और एक बहुत ही अच्छी इनकी फिजिक थी। लेग्स में साइज़ बहुत अच्छा है, शोल्डर्स बहुत बड़े हैं और ओवरऑल अच्छी फिजिक है। सेपरेशन वाइज मैं बोलूँगा अपर बॉडी में उतना नहीं है जितना लाइक बो लुइस का है या फिर दूसरे एथलीट्स का है, लेकिन ओवरऑल साइज़ और बैलेंस है इनकी फिजिक में बहुत अच्छा। बो लुइस से मैं कहूँगा थोड़े से ज़्यादा है साइज़ में, लेग्स की बात करूँ और शोल्डर्स की अगर बात करूँ तो यहाँ पर इनको फर्स्ट प्लेसिंग मिली, सेकंड पर आए हैं अहमद वरदानी और थर्ड पर बो लुइस आए। फाइनली मुझे लग रहा है कि अहमद को ना जिता करके थोड़ा सा अच्छा डिसीजन लिया है यहाँ पर जजेस ने, क्योंकि ये ज़्यादा डिजर्विंग लग रहे थे कैरिथ उनसे ज़्यादा। और बो को अगेन थर्ड प्लेसिंग मिली जहाँ वो कोने में खड़े थे, लग रहा था कि फोर्थ पे रह सकते हैं बट थर्ड पे उनको डाला। अगेन एक और अच्छी चीज़ यहाँ पर करी गई है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कैरिथ को मैं बोलूँगा वेल डिजर्व्ड चैंपियन थे, साइज विद कंडीशनिंग है उनके पास में, जो कि एक अच्छी बात है। यहाँ पर दोस्तों कैरिथ ने ये वाला शो जीतने के बाद एक बात बोली कि अगला शो टेक्सास प्रो है और वो उसको इसलिए नहीं खेलना चाहते बिकॉज वो किसी और की क्वालिफिकेशन नहीं खाना चाहते, और वो ऑलरेडी क्योंकि ये वाला शो जीत चुके हैं, OLYMPIA के लिए क्वालिफाइड हैं, तो अब वो वहाँ पर अपनी परफॉर्मेंस डिलीवर करना चाहते हैं। लेकिन वही कुछ लोग होते हैं जो कि भाई बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स होते हैं जो कि मल्टीपल शोज़ खेलते रहते हैं एक के बाद एक और उनको जीतते रहते हैं। यहाँ पर मस्कुलर डेवलपमेंट के जो इंटरव्यूअर थे उन्होंने यहाँ पर कहा कि कैरेथ ने ऐसा बोला और वो चीज़ गलत है, उनको एक्चुअली में कई सारे शोज़ खेलने चाहिए, OLYMPIA भी खेलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कैरेथ ये बोल रहे हैं कि नहीं, मुझे पैसे चेज़ नहीं करने हैं, अगर करने होते तो फिर मैं कहीं और ही होता, BODYBUILDING इस चीज़ के लिए नहीं है, और यहाँ पर क्वालिटी चेज़ करनी है। तो आप लोग बताओ आप लोगों को क्या सही लगता है, बिकॉज जैसे कि मैंने बोला कि दोनों ही तरह के एथलीट्स हैं BODYBUILDING में, ज़्यादा शोज़ खेलने वाले भी हैं और कम शोज़ खेल के डायरेक्टली OLYMPIA में भी परफॉर्म करने वाले हैं एथलीट्स। तो आपके हिसाब से कौन सा एथलीट ज़्यादा बेहतर है? पर्टिकुलरली मेरा ओपिनियन अगर यहाँ पर रखूँ मैं आ, तो मैं कहूँगा एक एथलीट को क्वालिटी कॉन्शियस ज़्यादा होना चाहिए, डॉलर्स चेज़ करने के पीछे नहीं भागना चाहिए, और एक शो खेला उसके बाद OLYMPIA में उससे अच्छा कैसे परफॉर्म करे वो उस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। अगर उसको ज़रूरत है पैसों की तो ज़रूर कई सारे शोज़ खेलने चाहिए, लेकिन अगर पैसे ही चेज़ करने के लिए BODYBUILDING में खेलने के लिए कोई एथलीट आ रहा है तो फिर एक बार और सोचना चाहिए, क्योंकि BODYBUILDING से ज़्यादा पैसा कमाने वाली दूसरी जगहें हैं, वहाँ पर ज़्यादा मनी चेज़ किया जा सकता है। खैर यहाँ पर कैरेथ की दोस्तों सबसे पहली जीत थी, सबसे पहला प्रो शो उन्होंने जीता, और 39 की इनकी एज है। मास्टर्स के अंदर इन्होंने एक्चुअली प्रो कार्ड जीता था, जो मास्टर डिवीजन होती है ना, 40 प्लस एज वाले लोग बॉडी बिल्डर्स जो खेलते हैं, उस डिवीजन में जीत करके बैठे थे। बट अब इन्होंने सारे यंग एथलीट्स को हराते हुए डायरेक्टली OLYMPIA के लिए क्वालिफिकेशन पाई। तो एक अच्छा इन्होंने मास विद मसल सेपरेशन का एग्जाम्पल दिया इस वाले शो में, और सारे एकदम टाइट लाइनअप के बीच में अपनी जीत हासिल करी। यहाँ पर दोस्तों अब चलते हैं हम लोग दूसरी डिवीजन पर जो कि आती है क्लासिक फिजिक। इसमें अगेन यूआरएस को ही विक्ट्री मिली है, पूरा भाई सरनेम नहीं बोलूँगा, बहुत टफ है लेना। इसमें आ, इन्होंने अगेन जो एक अच्छा कंडीशन और मसल सेपरेशन दिखाया था उसके बेस पर एक अच्छी पीक करते हुए इनको यहाँ पर डिवीजन में जीत मिली। दोस्तों बस इसमें मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि अगेन स्टीव लॉरिस जो सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेड थे और सबसे ज़्यादा फेवरेट थे वो तो फोर्थ आए। इनफैक्ट मैं बोलूँगा उन्होंने भी ठीक ही परफॉर्म किया, नहीं तो फिफ्थ सिक्स भी आ सकते थे क्योंकि फर्स्ट कॉल आउट में ज़रूर थे पर बहुत अच्छा नहीं दिख रहे थे ये PREJUDGING के अंदर। लेकिन जैसी फाइनल्स हुए ना तो मैं कहूँगा थोड़े से ना ड्राई लगने शुरू हो गए, लेकिन वहीं और फ्लैट भी हो गए। I think इन्होंने ज़्यादा ही वाटर डिप्लीशन कर लिया PREJUDGING से फाइनल्स के बीच में। तो जो भी ये कोच इनके इनके साथ में टैक्टिक्स अपना रहे हैं वो उतने वर्क करते हुए तो नहीं नज़र आ रहे भाई। ये मतलब कहाँ थे और अभी बहुत ख़राब लग रहे हैं। एक इतना अच्छा नाम है कि इनके ऊपर अलग से ही डिस्कशन हो रही है, तो डेफिनेटली क्योंकि जेनेटिक्स उस लायक हैं। खैर उम्मीद करते हैं कि ये अच्छा परफॉर्म करे बाद में। अभी के लिए दोस्तों हम चलते हैं मेंस फिजिक के ऊपर। सबसे हमारे फेवरेट एथलीट आंड्रे फर्जूसन ने आखिरकार इसमें जीत हासिल कर ही ली। जॉन को इसमें सेकंड पे डाला गया। मैंने बोला था ना जॉन को चौकोर घेरे के अंदर खड़ा कर रखा है, लेकिन अगेन आंड्रे भी मिडल में ही माने जाएंगे। तो ये दोनों थे और आंड्रे भाई मैंने बोला था नहीं उनको हरा सकते हो, पर हाँ आंड्रे ने उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करा, इतना इंप्रेस नहीं किया। जीतना अलग बात है, शो को इंप्रेस करना एक दूसरी चीज़ है। यहाँ पर दोस्तों सबसे ज़्यादा जो इंप्रेस करा है, मैंने कल भी बोला था, अपने भाई ने किया है, मतलब जॉर्ज ब्राउन ने बहुत ही अच्छा एक पैकेज दिखाया और यहाँ पर थर्ड प्लेसिंग उन्होंने ही मारी है। तो खामा खामे लोग बोलते रहते हैं, आज के बाद भाई को कोई कुछ नहीं बोलेगा। अब इसमें दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है आंड्रे क्या करते हैं, मतलब देखो OLYMPIA में अच्छा खेले मेन तो वो चीज़ है। शोज़ तो वो कोई भी इसको नहीं जीतते तो अगला शो जीत जाते, टेक्सास प्रो जीत जाते। आंड्रे के लिए शो जीतना देख रहे हो कितना आसान है, अपने ऑल टाइम बेस्ट पे ना होने के बावजूद भी दूसरे कॉम्पिटिटर्स को प्यार से हराते हैं। ऐसे ही उनको OLYMPIA में करना है कि बेस्ट आना है इस बार, ताकि उन कॉम्पिटिटर्स को हरा पाए जिनको हर जगह हरा चुके हैं पर सबसे ज़रूरी जगह पर चूक जाते हैं। तो देखते हैं ब्रैंडन को हरा पाते हैं, रेमंड को हरा पाते हैं, और इनफैक्ट रायन टेरी हैं या फिर दूसरे एथलीट से सबसे बड़ी बात है आंड्रे ड्यू बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं इस साल। उनको उनसे हार गए थे पिछले साल आंड्रे फर्जूसन, तो आंड्रे को आंड्रे से जीतना पड़ेगा इस साल। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि पीके ना आए, नहीं तो फिर इधर उधर हो जाता है दिमाग उनका, ऐसी वैसी हरकतें करते हैं। यहाँ पर उम्मीद करते हैं आंड्रे फर्जूसन अच्छा परफॉर्म करे इस साल के OLYMPIA में। दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं directly MEN'S OPEN PREJUDGING की, और यहाँ पर टॉप फोर में जो एथलीट्स रहे वो थे Iain Valliere, Phil Clahar, Charles Griffin और हमेशा की तरह मैक्स चार्ल्स। दोस्तों मैक्स चार्ल्स हमेशा की तरह उसी वाले स्पॉट पे जो लेफ्ट हैंड साइड में कोने में खड़े हुए थे। हालांकि मैक्स फिर से बहुत अच्छे दिखाई दे रहे थे इस वाले शो में। यहाँ पर दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ जिसने चौंकाया उस बॉडी बिल्डर की, तो वो नाम आता है यहाँ पर फिल क्लाहर। पिछले बार इन्होंने अभी शिकागो में ही खेला था, अच्छे लग रहे थे, पर इसमें इन्होंने चौंका दिया। ये ऐसा लग रहा है कि जीत सकते हैं इस कॉन्टेस्ट को। बहुत ही ज़्यादा लेग्स में जो सेपरेशन और जो एक एक फाइबर निकल के बाहर फट रहा है ना, मतलब वो चीज़ लग रही है कि यार बैक का शॉट देखो आप, back double completely insane, back lat spread, आप इनके साथ में यान वैलियर को देख रहे हो, उनका बैक लैट स्प्रेड कैसा है। या फिर अगर बात मैं आ, करता हूँ यहाँ पर फ्रंट लैट स्प्रेड की, तो कितने प्यार से ये फ्रंट लैट स्प्रेड कर रहे हैं, इनके लैट्स कितने अच्छे से खुल रहे हैं, शोल्डर ऊपर अच्छे से उठ रहे हैं, चेस्ट भी उठी हुई है। जैसे यान वैलियर की चेस्ट आपको बीच में से थोड़ी दबी हुई लगेगी, या फिर चार्ल्स ग्रिफिन की भी चेस्ट दब गई इस पोज में, क्योंकि दब जाती है अक्सर, ये पोज ही ऐसा है। लेकिन ये परफेक्टली हिट कर रहे हैं, लेग्स बाहर का स्वीप, अंदर का स्वीप, आ, सारे के सारे फाइबर्स अलग अलग मसल्स दिखेंगी। इयान वेलियर की वो चीज़ आपको मिसिंग दिखेगी, एटलीस्ट फोटोज़ तो यही बता रही है। और इसके बाद में मोस्ट मस्कुलर इतने प्यार से हिट कर रहे हैं, इतने कॉन्फिडेंस के साथ, पता लग रहा है कि यार बिल्कुल तैयार है इस वाले टाइटल को जीतने के लिए। लेकिन दोस्तों यहीं से ध्यान हमारा चला रहा था मैक्स चार्ल्स की ओर, क्योंकि उनका मोस्ट मस्कुलर भी बहुत अच्छा आता है। चेस्ट में वो फाइबर्स तो सबसे पहले ध्यान खींचते हैं और साइज़ ओवरऑल जो उनकी बॉडी का, मैक्स चार्ल्स सीरियसली एक बहुत बड़े एथलीट है साइज़ में, बहुत लोगों को ये बात मालूम नहीं होगी, पर इनका वेट काफ़ी ज़्यादा है जब ऑन स्टेज ये कम्पीट करते हैं। बहुत ज़्यादा मासिव बॉडी बिल्डर्स की कैटेगरी में आते हैं, पर इतना रियलाइज़ नहीं होता इनको देख करके। तो इन्होंने भी इस शो में अगेन पीक करा, लेकिन फिर भी स्टिल जजेस ने इनको साइड में खड़ा कर रखा है। यहाँ पर दोस्तों इनके भी अगर मैं बात करूँ तो सेपरेशन अच्छे थे, एब्स वगैरह तो सबसे अच्छे लगते हैं, लेकिन लेग्स में साइज़ होने के बावजूद भी अब ऐसा लगता है कि उतनी लाइंस नहीं आती मैक्स चार्ल्स के जितनी लाइंस साथ वाले कॉम्पिटिटर्स के आपको दिख जाएंगी। बट ओवरऑल मैक्स चार्ल्स एकदम फुल राउंडेड लग रहे हैं, साइज़ में खा रहे हैं आसपास के एथलीट्स को, और बहुत ही एकदम बढ़िया फिजिक इस वाले शो में भी दोस्तों लग रहे हैं। लेकिन अब बात करते हैं हम लोग चार्ल्स ग्रिफिन की, जो कि अगेन एक काफ़ी अच्छे कॉम्पिटिटर हैं। यहाँ पर दोस्तों ये जो एथलीट है इनके कोच है मैट जेंसन, जो कि अगेन ट्रेन करते हैं वही शॉन क्लेरिडा, निक वॉकर को भी, तो इनको भी करते हैं ट्रेन। यहाँ पर दोस्तों चार्ल्स ग्रिफिन अच्छे लग रहे थे, बैक शॉट्स में मैं बोलूँगा बहुत शार्प लग रहे थे, बैक लेट स्प्रेड गजब, बैक डबल बहुत बढ़िया। फ्रंट शॉट्स में थोड़ा सा लग रहा था कि फ्लैटर साइड पे चल रहे हैं कहीं कहीं पे, आ, लेकिन अपनी तरफ से काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे थे। लेग्स थोड़े से लग रहे हैं कि कम है साइज़ में अपर बॉडी के मुकाबले, वहीं फिल क्लाहर इनके साथ खड़े हुए ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, ज़्यादा बेहतर बैलेंस्ड लग रहे हैं, आ, तो इसीलिए इनको भी साइड में खड़ा किया हुआ है। बट देखो हो सकता है ये सेकंड आ जाए। और सारे पोजेज में स्पेशली इस मोस्ट मस्कुलर में आप देखो चार्ल्स ग्रिफिन बहुत अच्छे शार्प लग रहे हैं, ज़बरदस्त इस पोज को मारते हुए नजर आ रहे हैं। और फिल क्लाहर का मोस्ट मस्कुलर देख रहे हो, साइज़ कहाँ जा रहा है उनका, थोड़ी हाइट में भी ज़्यादा है चार्ल्स से तो, और इसलिए डोमिनेंस अपनी दिखा रहे हैं। मतलब मेरे हिसाब से यार ये लोग हैं जो कि बहुत ज़्यादा डिजर्विंग कैंडिडेट्स हैं शो को जीतने के लिए। मैं तो फिल क्लाहर को रखूँगा, बट मुझे लगता है कि फिल को सेकंड प्लेस पे लोग डाल सकते हैं। मुझे ये भी लगता है कि सेकंड प्लेस पे चार्ल्स ग्रिफिन को भी डाल सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट प्लेस पे इनको किसको डालना है, हाँ आपने सही सोचा, इयान वेलियर को। तो मैं अगर इयान की बात करूँ तो ऑब्वियसली इयान वेलियर में मुझे ज़्यादा फ्लॉज नज़र आते हैं इन एथलीट्स के मुकाबले, और मुझे पर्टिकुलरली लगता है कि उनको ये वाला शो नहीं जीतना चाहिए। लेकिन ये मेरा मानना है, मेरे हिसाब से जजेस ने इनको एकदम सेंटर स्पॉट में रखा हुआ था, हिला भी नहीं रहे थे इधर से उधर, और ये एकदम क्लियर माइंडेड मेरे हिसाब से विनर है जजेस की नज़रों में। तो हालांकि मैंने अपना नज़रिया बता दिया है कि मेरे हिसाब से किसको जीतना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों इयान की बॉडी की अगर बात करूँ तो हाँ, वो फुलनेस, वो राउंडनेस इनकी फिजिक में कभी भी नहीं दिखती है। मतलब चेस्ट में वो फुलनेस या फिर ओवरऑल जो आपको लेट्स में एक वो चाहिए वी टेपर निकल के आए, या फिर ज़बरदस्त फाइबर इनकी बॉडी में अगर दिखाई दे, नहीं दिखते हैं उस तरीके से। बट हाँ, इयान मैं बोलूँगा इम्प्रूव्ड थे पिछले साल से, जब इस साल अभी खेल रहे हैं। इनके आउटर स्वीप में थोड़ा बहुत साइज़ लग रहा है, इन्होंने ऐड करा है। नहीं भी करते तो I think जजेस की प्रेफरेंस तो यही रहने वाले हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हो फ्रंट डबल बाइसेप भी किस तरीके से करें, जैसे कि हाथ को थोड़ा सा आगे करके चेस्ट इन्होंने एकदम अंदर दबा ली, थोड़ा सा अजीब तरीके से इसको पोस्ट को हिट कर रहे हैं। फिलहाल यहाँ पर इयान वेलियर सेंटर स्पॉट में बने हुए हैं, सबसे ज़्यादा इनके चांसेस हैं इस वाले शो को जीतने के। और सेकंड थर्ड पे मुझे लगता है यही दोनों लड़ने वाले जिनकी मैंने बात बोली, फिल और चार्ल्स ग्रिफिन। और फोर्थ प्लेस के लिए हमेशा की तरह ही मैक्स चार्ल्स लड़ाई करेंगे। यही था पूरा एनालिसिस PREJUDGING का। भी फाइनल्स भी हो जाएंगे थोड़ी देर में, फिर उस वाली वीडियो में मिलते हैं।